बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम my YouTube friends, आज मैं आपके लिए लाई हूँ Mehwish ki cooking baking में बहुत ही tasty spicy fried chicken की recipe, जो बहुत ही simple ingredients के साथ आज मैं आपको बनाना सिखाऊंगी। बहुत ही easy recipe है, आप लोग इस रेसिपी को डिनर में बना सकते हैं, दावत में भी आप ये रेसिपी बना सकते हैं। बहुत ही इजी और simple ingredients के साथ आज मैं आपको बनाना सिखाऊंगी। अगर आप मेरे चैनल पे न्यू हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल का बटन दबाना मत भूलिएगा, ताकि मेरी आने वाली न्यू वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको देखने को मिले। चलें रेसिपी स्टार्ट करते हैं। चलें रेसिपी स्टार्ट। मैंने हाफ़ के जी चिकन ले ली है, जिसे मैंने अच्छे से वॉश कर लिया है और चिकन मैंने यहाँ पर बोन के साथ लिए। आप चाहें तो बोनलेस चिकन भी ले सकते हैं spicy fried chicken के लिए। इस तरीके से हम फोक की हेल्प से चिकन में हल्के हल्के से निशान से लगा लेंगे, ताकि जो भी हम इसमें मसाले ingredients ऐड करें वो अच्छे से इसमें जब्स हो जाएं। मैंने फोक की हेल्प से सब चिकन के पीसेस पे अच्छे से निशान लगा लिए हैं। Vinegar ऐड करेंगे तो ये मैंने लिया है one teaspoon vinegar. Vinegar add करने के बाद इसे हम अच्छे से मिक्स करेंगे। आप चाहें तो हैंड से भी अच्छे से मिक्स कर सकते हैं, मैं यहाँ स्पून से मिक्स कर रही हूँ। जाए Vinegar ऐड करने के बाद अच्छे से मैंने मिक्स कर दिया है। अब हम इसमें ऐड करेंगे one teaspoon soya sauce, one teaspoon chilli sauce, one teaspoon garlic paste. Garlic paste की जगह आप गार्लिक पाउडर भी ऐड कर सकते हैं। यहाँ मैंने Garlic paste ऐड करा है फ्रेश। अब जस्ट इसे भी अच्छे से हम मिक्स कर देते हैं। फिर हम इसमें ड्राई ingredients ऐड करेंगे। अच्छे से मिक्स कर दिया है। अब हम इस अब यहाँ हम कुछ स्पाइस ऐड करेंगे। तो यहाँ मैंने लिए वन टीस्पून पिसी हुई लाल मिर्च, वन टीस्पून कुटी हुई लाल मिर्च, हाफ़ टी स्पून लिए इसमें मैंने कश्मीरी लाल मिर्च, हाफ़ टी स्पून लेंगे इसमें पिसी हुई काली मिर्च, हाफ़ टी स्पून लिए इसमें हल्दी पाउडर और हाफ़ टी स्पून हमने इसमें लिया है सॉल्ट। ये सारे ingredients हम इसमें ऐड कर देंगे। स्पाइस आप अपने टेस्ट के मुताबिक भी कर सकते हैं, कम या ज़्यादा, पर यहाँ मैं spicy fried chicken बना रही हूँ तो इसमें स्पाइस हम ज़्यादा ही रखेंगे। सॉल्ट हम इसमें हाफ़ टी स्पून लिया है, क्योंकि Chilli sauce और Soya sauce में ऑलरेडी सॉल्ट मौजूद होता है, इसलिए हमने सॉल्ट इसमें हाफ़ टी स्पून यूज़ कर रहे हैं।
और हाफ़ टी स्पून इस पर हम पिसा हुआ गरम मसाला ऐड करेंगे। फोर टीस्पून यहाँ पर मैं बेकिंग सोडा ऐड करूँगी, जिसे हम खाने का सोडा भी कहते हैं। बेकिंग सोडा ऐड करने से चिकन जो है बहुत अच्छे से गल जाएगी अंदर से और बहुत ही जूसी और क्रिस्पी सी हमारी चिकन बन के रेडी होगी, spicy fried chicken जो हम आज बना रहे हैं। ingredients हमने ऐड कर दिए हैं चिकन में। अब जस्ट मैं इसको अच्छे से मिक्स करूँगी। आप चाहें तो हैंड की हेल्प से भी मिक्स कर सकते हैं, मैं यहाँ स्पून से मिक्स कर रही हूँ। बहुत अच्छे से मिक्स करिएगा। स्पाइस ऐड करने के बाद इसे अच्छे से मिक्स कर दिया है। अब जस्ट इसको हम मैरिनेट करने के लिए रखेंगे एक घंटे के लिए। आप चाहें तो इसे ओवरनाइट भी रख सकते हैं, पर मैं यहाँ पर एक घंटे के लिए रख रही हूँ। चले मैं इसे अब कवर कर देती हूँ। एक घंटे के लिए हम रख देंगे इसे रूम टेम्परेचर पे। ये देख सकते हैं चिकन अच्छे से मैरिनेट हो चुकी है, जिसे मैंने एक घंटे के लिए मैरिनेट करने के लिए रख दिया था। अब अब हम मैरिनेट की हुई चिकन में वन एग ऐड करेंगे। तो पहले एग को हम अच्छे से बीट कर लेते हैं और अब हम इसमें मैरिनेट हुई हुई चिकन में ऐड कर देंगे। एग ऐड करने से बहुत अच्छी सी बाइंडिंग होगी। जो हमने मसाले लगाए हैं spicy fried chicken में, वो कोटिंग बिल्कुल भी हमारी उतरेगी नहीं जब हम इसको फ्राई करेंगे। इसमें हम टू टेबलस्पून कॉर्नफ्लोर ऐड करेंगे। साथ में ही हम इसमें टू टेबलस्पून मैदा ऐड करेंगे। अंडा, मैदा और कॉर्नफ्लोर से बहुत अच्छी सी कोटिंग हो जाएगी चिकन पे और फिर हम फ्राई करेंगे तो मसाला बिल्कुल भी चिकन पे से उतरेगा नहीं। जस्ट मैं इसे अच्छे से मिक्स कर रही हूँ, फिर हम इसको फ्राई करेंगे। और बहुत ही simple और easy recipe है spicy fried chicken की, क्योंकि सारे स्पाइसेस जो हम घर में यूज़ करते हैं बस मैंने वो ही इस पर मैरिनेट की हैं, चिकन पे लगाए हैं। अच्छे से मैंने मिक्स कर लिया है। अब बस हम चिकन को फ्राई करेंगे, spicy fried chicken जो आज हम बना रहे हैं।
अब हम चिकन फ्राई करेंगे। तो यहाँ मैंने टू कप ऑयल को मीडियम हीट पे गरम करने के लिए रख दिया था। ऑयल अच्छे से गरम हो चुका है। मैरिनेट की हुई चिकन के एक एक पीस उठाते जाएंगे और जस्ट हम इसमें ऑयल में ट्रांसफ़र करते जाएंगे। ये देख सकते हैं जस्ट इतना ही ऑयल हमारा गरम होना चाहिए।
फ्राई करने के लिए रख दिए हैं। जो बाकी पीस बचे हैं वो हम बाद में फ्राई करेंगे। जितनी हमारी स्पेस थी हमने उतने ही इसमें फ्राई करने के लिए रख दिए हैं। जैसे ही अच्छे से थोड़ा क्रिस्पी होगा एक साइड से, फिर हम इसको टर्न करेंगे। फ़ौरन से टर्न नहीं करिएगा चिकन के पीस को।
अगर आप बोनलेस चिकन में बनाएंगे तो बोनलेस चिकन की टाइमिंग फ्राइंग की होगी तो वो तो बहुत ही कम होगी, दस से पंद्रह मिनट में फ्राइंग हो जाएंगे। और जब बोन के साथ हम बना रहे हैं तो इसमें आपको बीस मिनट लगेंगे और ये अच्छे से कुक हो जाएगी अंदर से भी। दो मिनट हो चुके हैं। अब दो मिनट बाद हम जस्ट इसको अब हम इस तरीके से टर्न करते जाएंगे एक एक पीस को चिकन के। सारे पीसेस को मैंने टर्न कर दिए हैं। अब जस्ट हमें इसको इतना कुक करना है कि चिकन हमारी अच्छे से अंदर से बिल्कुल कुक हो जाए और गोल्डन फ्राई हो जाए। तो ये अच्छे से कुक हो रही है हमारी चिकन। चिकन अच्छे से फ्राई हो चुकी है। अब जस्ट मैं इसे निकाल लूँगी। इतनी ज़बरदस्त सी ये फ्राई हो चुकी है, ये देख सकते हैं। फ्राई की हुई चिकन को मैंने निकाल लिया है। बाकी के पीसेस भी मैं इस तरीके से ही फ्राई कर लूँगी। बाकी की चिकन भी अच्छे से फ्राई हो चुकी है। अब जस्ट मैं इसको प्लेट में निकालती हूँ, आपको इसकी फाइनल लुक दिखाती हूँ spicy fried chicken की, जो आज मैंने आपको बनाना सिखाई है।
देख सकते हैं spicy fried chicken को मैंने प्लेट में सर्व कर दिया है और यहाँ मैंने रायते और ग्रीन चटनी के साथ सर्व किया है। और बहुत ही मज़ेदार सी ये स्पाइसी सी fried chicken बनके रेडी होती है और बहुत ही क्रिस्पी सी। आप लोग इसे डिनर में भी बना सकते हैं, आप दावत में भी बना सकते हैं। बहुत ही इजी और simple ingredients के साथ आज मैंने आपको बनाना सिखाई है spicy fried chicken की रेसिपी। आप लोग इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई कीजिएगा और कमेंट्स में मुझे ज़रूर बताइएगा आपको ये रेसिपी कैसी लगी। अगर वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ लाइक करें, शेयर करें और मेरे चैनल Mehwish ki cooking baking को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में एक न्यू रेसिपी के साथ। ओके, अल्लाह हाफिज़।